अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा व्हाइट सॉस पास्ता। बच्चे हो या बड़ों, सबको ये बहुत पसंद आता है। तो चलिए मेरे किचन में बनाते हैं इसको। तो गाइज़ हमने ये 200 ग्राम पास्ता लिया है, इसको बॉईल कर लेंगे गर्म पानी में। तो देखिए हमारा गर्म पानी तैयार है। हम इसमें आधी टीस्पून ऑयल डाल देंगे, आधी टीस्पून ही नमक डाल देंगे, मिक्स करेंगे। अपना पास्ता ऐड करेंगे इसमें, फिर मिक्स करेंगे और पंद्रह मिनट के लिए इसको गलने देंगे। तो देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं, हम पास्ता दिखाते हैं कैसे गला है। तो देखिए कट करने पे ये आराम से कट हो रहा है, इसकी वाइट वाइट दिख रही है। इसको ठंडे पानी से धो लेंगे। पैन रखेंगे हम, ऑयल डालेंगे इसमें सब्ज़ी भूनने के लिए। तो देखिए हमारा ऑयल हो चुका है। अब हम इसमें बारीक कटे हुए लहसुन डालेंगे, लहसुन को भून लेंगे। तो देखिए भुन चुका है। हमने ये एक प्याज कट करी है, इसको डाल देंगे। इसको हल्का सा भून लेंगे। ये भुन चुकी है। अब हम इसमें अपनी गाजर ऐड कर देंगे। ये एक गाजर है। शिमला मिर्च भी डाल देंगे अपनी। आधी शिमला मिर्च ली है मैंने, इसको भी कट कर लिया है। अपने स्वीट कॉर्न्स भी डाल देंगे। इसको भून लेंगे। हमें यहाँ सब्जियों को बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है। लो टू मीडियम फ्लेम पे हल्का सा बस सब्जियों को सॉफ्ट हो जाए इतनी देर तक भूनना है। अब इसमें नमक ऐड कर देंगे। आप भी बनाएं और मुझे बताएं कैसे बना, और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अब हम इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। एक दो सेकंड तक फिर भूनेंगे इसको। गैस अपनी स्लो ही रखें। तो देखिए गाइस ये हमारा भुन चुका है। हम इसको रख देंगे अब साइड में। अपनी कढ़ाई रखते हैं बनने के लिए। इसमें दो चम्मच हमने बटर डाल दिया है। इसको मेल्ट होने देंगे। तो देखिए गाइस ये मेल्ट हो चुका है। अब हम दो ही चम्मच इसमें अपनी मैदा ऐड कर देंगे। इसको चलाते रहेंगे। गैस अपनी स्लो ही रखें ताकि हमारी ये सॉस जल ना जाए। तो गाइस बस इसको चलाना है ताकि ये हमारा लग ना जाए। तो देखिए गाइस ये हमारी हो चुकी है। अब हम इसमें तीन कप हमने दूध लिया है, उसको डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा करके दूध डालें इसमें और मिक्स करें।
चलाते जाएं और अच्छे से मिक्स करते जाएं। तो देखिए हमारा तीन कप दूध पूरा जा चुका है इसमें। अच्छे से चलाएं इसको ताकि हमें लम्स फ्री सॉस बने, एकदम स्मूथ, एकदम शाइनी सी। थोड़ी मेहनत लगेगी मगर रिज़ल्ट अच्छा मिलेगा। अब हम इसमें आधी टीस्पून नमक, काली मिर्च का पाउडर, रेड चिली फ्लेक्स, ऑर्गेनो, इसको मिक्स करेंगे, अच्छे से चलाएंगे। तो देखिए गाइस हमारी सॉस तैयार हो चुकी है। चम्मच पे हमारी एक लेयर सी बन जानी चाहिए। अब हम इसमें अपनी सब्ज़ी डाल देंगे, इसको मिक्स करेंगे। तो देखिए गाइस ये मिक्स हो चुकी है। अब हम इसमें अपना पास्ता डाल देंगे। मिक्स करेंगे सब चीज़ों को इनको। अब हम इसमें अपना चीज़ डाल देंगे, मिक्स करेंगे। तो देखिए गाइस एक दो मिनट लगा हमें, लेकिन ये अच्छा बना है। गैस को कर देंगे बंद और हम दिखाते हैं आपको कैसा बना। तो देखिए गाइस इस पर हम काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे, ऑर्गेनो, रेड चिली फ्लेक्स और अपना ये लास्ट में फेवरेट चीज़। आप भी बनाएं और मेरे साथ शेयर करें कैसा बना। तो देखिए गाइस कितना अच्छा बना है, आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।